दोस्तो आपको तो पने हैं कि इन दिनों रागाव लॉरेंस अपनी आने वाली मच अवेटेट फिल्म यानि की लक्ष्मी बंग को लेकर बॉलीवुड में काफी शुर्खियां बटोर रहे हैं लेकिन आज उनको लेकर एक बहुत बड़ी ख़वर आई है जिसको सुनने के बाद वाकई में दिल को खुशी मिली है येलो ट्रेंट्स मैं हूँ नरेंदर और मैं आपके लिए लिक राया हूँ और एक खास रिपोर्ट जो की जुन्य भिया साउथ इंडिस्री के बहतरीन एक्टर और डिरेक्टर यानि की रागाव लॉरेंस से तो दोस्तो आपके तो बनी है कि रागाव लॉरेंस ने भीया हाल फिलाल में अक्षे कुमार के फिल्म यानि के लक्ष्मी बम का काम शुरू किया था जिसे बता जा रहा है कि बहुत जल्दी पूरा भी हो जाएगा यानि कि लक्ष्मी बम को वो डिरेक्ट करते नजर आ रह था तो भाई वो इस फिल्म को यहां पर डिरेक्ट करते नजर आ हैं तो दोस्तो लक्ष्मी बम का तो हम सब को बहुत ही बेतावी से इंतजार है लेकिन इसे बीच में रागाव लॉरेंस ने अपने सोचल मीडिया एकाउंट से एक ऐसी जानकारी सब को दी थी जिसको सुनन के बाद हर कोई दुखी हो गिया था दोस्तों आपको बता दो कि रागो लॉरेंस एक बहतरीन एक्टर होने के साथ साथ एक बहतरीन हुमन बीन भी है यानि कि वह लोगों की अक्सर मदद करते नजर आये हैं साउट इंडिस्री में यानि कि वह ऐसे बहुत सारे काम करते हैं और उन्ही कामों में से एक है रागो लॉरेंस का वो संस्थान जहां पे अनात बच्चों को रखा जाता है यानि कि रागो लॉरेंस एक अनाथाले भी चलाते हैं जहां पर बहुत सारे बच्चों को शरन दिया जाता है और इसी से जुड़ा हुआ एक खबर आया था जिसमे बहुत बड़ी खबर दी कि भाई जो खबर उन्होंने बताई थी कि भाई कुछ बच्चे और कुछ करमचारी कुरोना वाइरस से ग्रसित हो गए है तो भाई उन में अब सुधार आ रहा है यानि कि भाई ये सब अब धीरे धीरे इस संक्रमन्ट से बाहर निकल रहे है यानि क खबर को सुनने के बाद वाकि में दिल को बहुत तसलि मिली कि भाई वो बच्चे इस संक्रमन्ट से बाहर निकल गां है तो बाली उन से चुड़े और भी कई सारे खबरों को जाने के लिए हमारे चैनल वार इंजिक्शन को लाएके सब्स्प्राइब करना ना भूल और हमा